अब अगला काम करते हैं प्रैक्टिकल काम ये तो हुआ टेक्निकल नामों का फुल फोर्म अब प्रैक्टिकल काम ये है कि हमें क्लोज में कई बाद सेंटेंस में भी ऐसा करने की आशकता पड़ जाती है कि हमें एलिमेंट्स निकालने होते हैं तो हम यह elements कैसे identify करते हैं, पाचो element इस काम पे आते हैं, देखिए, पाचो element कैसे निकालेंगे यह काम करना चालू करें, उसके पहले अपन कुछ तिन sentence लेते हैं, और उन sentence में आपको जवाब बताना है कि क्या क्या काम करेंगे, पहरा sentence अपने लिया, राहुल इस गोइंग टू स्कूल, दूसरा सेंटेंस लिया, राहुल इस ए डॉक्टर, थर्ड लिया, यह आज लिए स्कूल से ले लेते हैं, तो डॉक्टर इस टीचर कर लेते हैं, राहुल इस ए टीचर, यह तीन सेंटेंस हैं, अब आप पहले तो अपने सामाने विजुभी विचार से, ज्यान से, जब भी आपका जानकारी है, उसके अकोर्डिंग इनके आंसर करें कि क्या क्या उत्तर होने चाहिए, पहले सेंटेंस में राहुल क्या हो गया, सब्जिक्ट, वी एलिमेंट कौन सा है, फिलाल मैं वी वी लिखूँगा, उसको हम जहां जहां भी वी उसको फिर हम पीक भी कर सकते हैं, वी एलिमेंट कौन सा है, इस गोइंग, और टू स्कूल, क्या कर दिया जाए, अब्जिक्ट, उसले एक बार कर देते हैं, दूसरा सेंटेंस, एस, इस बार अकेला इज़ी क्या है, वी एलिमेंट, वी एलिमेंट निकलता है, वरभ फ्रेस नहीं, हेल्पिंग मैं जितने भी हैं, इस बार अकेली ये इतनी वरभ इसके साथ और कोई चीज़ है नहीं, V-Element बन जाएगा इसमें अगेले ये मैनेवर बनाएगी या ये Helping Man बिला के V-Element इसके बाद में आओगे A-Teacher ये भी फिर सब्रेरा O कर लेते हैं और लास्ट में आओ Subject ये V और इसे भी फिरो कर देते हैं हाँ जी क्या बनेगा देखें अब अपने एक बार ऐसा काम कर दिया इसके according तो हमने क्या बाद समझ में आई कि सेंटेस में आपको बड़ा असान काम है Subject निकाल लो V निकाल दो और जो सेस बचे उसे क्या बोल दो ओ बोल दो अगर हर बार ऐसे ओई बोलना होता तो बाद में फिर हमारे पास पाच एलिमेंट के आउशिक्ता क्या पड़ी पहली बात थो पिर तो एलिमेंट्स तीन ही होते एस वी और कोई वाक्या हो तुम तो हरे के वाक्य में जाकर होगे बाग बाग ये और ऑबजिक्त वी के बाद में आपजिक्त तो यह हम ञें तीन सेंटेंस किये इन में ये पहला सेंटेंस हमारा जो अनलेशिस किया हुआ है ये क्या हो गया सेंटेस तो ठीक है यह SVO वाला काम गलत हो गया ऐसे यहां जो SVO वाला काम यह वाला काम भी गलत है और यह ऐसी वाला काम, यह वाला क्या है? साही है. तो यह देखें, किसाब यह हमारे तो यह वह गलोगे, गल्ट ने क्या होगया? साही हो गया. इस बता ओ, जी. पहले तो अपन अपना बुना भाग निकालने पढ़ाईगा, नम्बरों का. तीन सवाल में ऐसे कितने सही किया अपन ने एक सही किया इसका मतलब कितना स्कोर हुआ स्कोर कितना हुआ कोई मार्किंग बान वाल नहीं है नेगेटिम बार्किंग नहीं है बिना नेगेटिम बार्किंग कितना स्कोर हुआ परसेंटेज में परसेंटेज की भाषा में 33.33 आगे लिया चलो जी ठीक यह आपका स्कोर हो गया तो इसमें बीच में के नहीं बात कर रहे हैं टॉपिक से इतर कि अगर आज से तीन सवाल में से हमारे दो सही हो जाते हैं और यह गलत अज़े क्या हो गया और वास्त्युक्ता में ज्यान कितना है यह फैक्ट ही है अगर यह वाला काम हम कर रहे हैं तो क्यों है क्यों हमने तो एक विवस्ता कर ले कि भाई साब सेंटेंस में क्या करो एस भी निकाल के आगे ओओ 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 10 invo कर 50 में उत् 필요 हो 10 बेस्वियो करिया हो कोई ने कोई तो ऐस पी गाया है वह सही होई जायेगा है तो यह सई जो हुआ है क्या यह आपके कांट सही हुआ है ना यह आपके कांट कतं़ी सही नहीं हुआ है । यह तो सही किसके चक्र में हुआ है यह तो राम परोकशे नाम पे सही कोया है तो और यह जो गलत हुए ना यह यह तुम्हारे ब्रोज से हैं गलती के जिम्हदार तो हम ही हैं और सही ओने में हमारा zero contribution है ये सरद्शारा तो राम-णाम का बहरा नाम बहुत वह जो भी उसका कॉंट्रिबूशन है सारा यानि यह भी हमें नहीं आता बस हमने तो SVO करना था आता है कर दिया तो कोई एक तो सही होना ही था इटमीज एक्चुली वी डॉंट नो एनिधिंग अवाउट इस थिंग्स तो यह से इस बात का मितलब कहने का यह है कि प्राप्त किये गए अंक हमारे वास्तविक ज्यान के सूचक नहीं है अंक तो आप थर्टी थरी प्राप्त कर लिए पर वास्तविकता का ज्यान का सूचक तो हमें पता है हमारा भी मंध जानता कि हमें तो आता तो कोई सा भी नहीं था की हर एक प्लोज में पांच होगे अधिक्तम एलिमेंट के संक्या कितनी है 5 पर हर बार पांचों पाए जाएंगे इसकी कोई guarantee नहीं है पांचों मेंसे ही आएगा एक еक extra एलिमेंट उर होता है वो मुख्य element में नहीं आता उसकी चर्चा लास्ट में करेंगे मैं element 5 ही है s v o c e वाले तो हर वाक्ष के कहलो वैसे सही तो मैंने कहा कि close की भाष्ण सब सही होती है तो हर close में 5 element हो यह कोई आउशक है नहीं इन में से ही पाए जाएंगे परंतु दो element confirm पाए जाते हैं कौन से दो element confirm पाए जाते हैं s और v तो minimum number of elements कितना होगा close में दो confirm होगा एक s होगा और एक v होगा लेकिन ध्यान अगना यह सारी सरते अभी finite पे पढ़ी जा रही हैं अभी हम जो भी बात करेंगे ना वो सारे close की चर्चा कैसे close के संद्रभ में होगी finite close के संद्रभ में होगी ना फाए जाति क्लोज में यह सरते इस प्रकार से पूर्ट ए लागू होगा नहीं देखी जाती हैं तो अभी में जो भी कुछ statement जारी करने वाला हूं दो संख्या होती है रहसे होते वैसे नहीं होते वो सारे के सारे close किस प्रकार के होंगे finite category के होंगे यानि जिन में क्या होगा tense availability वाली बात होगी वहां तक की चर्चाएं है non-fat close में कुछ नई तरह की चर्चाएं हमें भिन मिलेंगी तो पहली बात हुई कि हमारे पास 5 element है यह maximum number 5 element का है इन में से कोई भी close में elements in a close तो इसका जवाब क्या रहेगा किसी भी close में न्यून्तम संख्या कितनी होती है elements की क्या answer करेंगे दो answer करेंगे अब इसमें इतना जोर क्यों दे रहा हूँ वात बात कई व्यक्ति जो है आप में से जब sentence कैसे विचार करने लगते हैं तो ये आप सोच त्यार हम तो केवल एक element से भी क्या बना सकते हैं close बना सकते हैं एक का जवाब गलत हो जाएगा minimum हमारे पास जो नंबर होगा वो close में कितना पाया जाएगा दो ही पाया जाएगा एक जवाब गलत हो जाएगा एक कान से गलत हो जाएगा पहल तो वो देख आप जैसे हमारे पास एक मानलो एक्जाम पर लिया और आपने इतना ही बोल दिया go क्या बोल दिया? go और पूरा अपने आप में sentence हो गया और अगर ये एक sentence है इसमें close भी कितना हो जाएगा? ये की close sentence में क्या है? उसके फ्लोवर रेंग का नाम close है या आपने इससे बोल दिया run ये हिंदि पर जाओ दोड़ो तो ये run, go ऐसे जो हमारे पास sentence दिख रहे हैं या इसे जो close दिख रहे हैं इनमें आपको क्या दिख रहे हैं? run या go आपको only कौन सा element नज़र आएगा? V element अभी आपको इसमें S दिखाई नहीं दे रहा और O, C वगएर भी नहीं तो आप इस आधार पे क्या इस्तिक कह सकते हो कि minimum number of elements close में कितना होना चाहिए? एक होना चाहिए ये examples के आधार पे आप एक, ये हमारा पूरा अपने sentence है, इसमें तुम्हें कितना element दिख रहा है? V name से only, एक ही element दिख रहा है अगर एक element है तो फिर ये जो मैंने उपर statement दिलवा रखा हूँ कि minimum number of elements close में कितने होंगे? दो होंगे एक का जवाब नहीं है तो ये ऐसा क्यों नहीं है उसका बास समझेगा ऐसे जो sentences हैं इन sentences को अपन प्रकारों में से आप जो type of sentence पढ़के आए होंगे स्कूल में, क्या नाम के sentence के नाम सुन के आते हैं उनको आप imperative sentence कहते है imperative sentence मैं बार बार रिपीड करना हूँ कि है तो सारी कहाने close में सरब मैं वह नाम लिखा हूँ इसलिए कि अधिक लोग पर ये नाम रहा है आपको ऐसे सुनने के आदित रही हुई है imperative sentence actually imperative close होते हैं सब के सब अपने आप में ये close है full stop के बाद बड़ी rank में फिर ये sentence बाद में कहलाता है जो भी imperative sentence है इनमें आपके पास जो subject के नाम पर जानकारी है वो इसमें कौन है you नाम का subject है जो की आपने बोला नहीं है या लिखा नहीं है ऐसे जो subject है जो मैं ब्रेकिट लगा दिये हैं ये कैसे कहलाते हैं subject है hidden subject है या आप कह दो understood है हमारा यहाँ जो subject है वो कौन है understood है implied है तो अगर subject implied है तो भी वो element के रूप में है जरूर ऐसा नहीं कहते कि वो है नहीं subject और वरब दो element होंगे दो element में कौन कौन से दो element होंगे S और V दो element होंगे हो सकता है subject is first आपको लिखावा बोलावा दिखराव सुन रहा हो और हो सकता है लिखावा नहीं है लेकिन उसकी मौझूदगी practically पाई जाती है कैसे जैसे मैंने कहा go जाओ तो कोई तो जाएगा और जाने वाला कोन आदमी होगा वो होगा listener वो कोन होगा जिसको आपने आदेशित किया है और listener जो होते हैं वो second person होते हैं और second person के नाम कों क्या बोलते हैं यू कहते हैं तो मैंने कहा कि come in अंदर आजाओ run दोडो तो आओ जाओ पढ़ो लिखो जो भी ऐसे आप आदेश के वाक्य कहोगे इन सभी में भी जो आपका verb है action है वो करने के लिए हमारे पास कोई ने कोई क्या होगा सबजिक नाम का व्यक्ति जूरूर पाया जाएगा और वो हमेशा इस्थाई तोर पे कोन होता है यू ही होता है वो हमेशा कोन होता है यू ही होता है बस उसको हम ने तो बोले हैं ना हम उसको ऐसे sentence में लिखते हैं इतना ही लिखते हैं only go calm, sit down, stand up तो सीधा हम ऐसे ही we elements से sentence को भले ही चालू करते होंगे पर imperative sentences में subject element के नाम पे you नाम का subject क्या पाया जाता है implied या hidden या understood इन में से कोई सा भी word काम में लिया जा सकता है या implied के जैसे प्रयावाची में एक और implicit भी कह सकते हो implicit ये तोनों एक जैसी कहानी है implicit बोलो इंप्रणोंने अंतर नहीत है यानि छुपा हुआ है तो ये सारी बात किस बात के बताई गई है कि minimum number of elements इने close का जवाब कभी भी दो नहीं करना है ऐसे उधारनों को देख कर कई बार आप विचार कर लेते हैं कि आर एक element से काम चल जाता है वी से चल जाता है वी से नहीं चलता है ऐसे वाक्यों में बस दिखता वी है इस भी है जरूर that is hidden, that is implicit, that is implied, that is understood इनमें से जो भी आपका नाम अच्छा लगे उसको प्रियोग किया जा सकता है और इसको दिखाने के लिए आपको दिखाना हो, इसपस्ट करना हो तो हम उसको ऐसे subject के as लिखकर और यहाँ पैसे bracket लगा देते हैं bracket का meaning होता है, subject है और वो क्या हो रखा है इस पस्ट दिख नहीं रहा है, वो implicit खेल में है implied है, hidden, understood है, उसको ऐसे bracket दिखा देते हैं और ऐसे भी UK भी ऐसे bracket लगा देते हैं यह लिखे वे नहीं आते इतने काम, हम ऐसे समझाने के लिए analysis में हम कर देते हैं जैसे suppose एक दूसरा पूरा एक जाम पर वापिस नहीं ले लेता हूं, मान लेते हैं आपने एक बड़ा, यह तुमने काफी छोटा दिखा दिया, थोड़ा इसको और विश्टार कर देते आगे जैसे अपने बोल दिया, open the door open the door आपने गहा, दरवाजा खोलो और हम कहें साब, यह पूरे sentence में आप यह elements बताओ और हमने कहा कि साब, यह open है, यह तो क्या हो गया we element, और there door, यह o हो गया अभी हमने सीखाने पर मैं लिख दिया, o हो गया अब आपको sentence उपरी तोर पर क्या दिख रहा है, we o यानि आप कहोगे साब देखो, बिना subject वाला कहानी आ गई और आप तो कहेते कि, ऐस तो पक्काई मिलेगा दो तो कनफर ही मिलेंगे, तुमारे तो ऐस ही नहीं तो हम इसमें कहेंगे, वही वाली कहानी, दरवाजा खोलो यानि कौन खोलो, वही तुम खोलो, जो भी तुमारे सामने वक्ति है, उसको तुमने कहा है, real life में अजूम करना है, sentences हमेशा real life में काम हैं, तो practical life में हम इसको कहने किनी वक्ति से संबोदन करके कहेंगे, तो यहाँ पर आप लिखोगे, ऐसे, अगर आपको समझाना हो, डिटेल में, तो इसके पहले, ऐसे, ऐसे, ब्रैकेट में लिख देंगे, और उपर sentence के नाम पर आप यहाँ, यू के, ऐसे, ब्रैकेट लगा लेंगे, तो ये ब्रैकेट का मिनिंग अब अब यह कहना चाहते हैं, कि इंपलाइड या हिड़न या अंडर्स्टूड या इंप्लिसिट सब्जेक्ट यू वाला यहाँ पर है, तो यह ओनली अनलिसिस में किया जाएगा, ऐसे यू के ब्रैकेट रैस के ब्रैकेट, रियल लाइप में सेंटेंस ऐसे ही बोलेंगे, ऐसे लिखेंगे, ओपन दर डॉर, ऐसे लिखेंगे, ओपन दर डॉर, प्रैक्टिकली लिखने में हम कभी ऐसा नहीं करते हैं, it is a matter of only analysis, सरब विसलेशन करके समझाने वाले बात के समय, SVOCA समझाते हैं, समय सा करा जाएगा, तो इस सारी बात चीछ से क्या बात स्पष्ट करी गई पहली बात तो, क्या बात स्पष्ट करी गई, कि किसी भी close में minimum number of elements कितना होगा, two होगा, और दो elements कौन-कौन से हैं, S और V element हैं, और कभी-कभी आपको ऐसे imperative में S element नहीं, ऐसी feeling सकती हैं, उसका इलाज बता दिया हूँ, वो ऐसे feeling याती है, real में ऐसा नहीं होता है, subject वहाँ भी होगा, और वो कोई ने कोई वहाँ पर हमारा उस काम को करने के लिए, doer के रूप में practically, जो semantically doer है, वो वहाँ पाया जाता है, वो काम कोई ने कोई वक्ती संपन करेगा ही क करेगा.